डियर स्टूडेंट्स, जैसा कि आप जानते हैं, शाम को मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें आपसे बताया था कि कोविड के संक्रमण के तेज़ी से फैलने की वजह से जो पॉलीटेक्निक संस्थानों में है पूरे प्रदेश के, वहाँ के जो हॉस्टल हैं या छात्रावास हैं, उनको खाली करने के निर्देश दिए गए हैं। तो ये पूरे पॉलीटेक्निक के जितने भी उत्तर प्रदेश में पॉलीटेक्निक हैं, चाहे वो सरकारी हो, प्राइवेट हो या फिर एडेड पॉलीटेक्निक हो, सभी पर लागू होता है। तो हम बात करेंगे उसका जो ऑफिशियल आदेश है वो जारी हो गया है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे भी कमेंट्स में पूछ रहे थे कि उसका सर कहाँ है आदेश जो जारी हुआ है। कुछ लोगों को नहीं भी ऐसे यकीन होता है तो उनको लगता है कि शायद वैसे अफवाह तो नहीं है कोई। तो इसी के लिए मैं देखिए अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये पत्र है जेडी सर का। तो प्रत्येक जोन पूरा जो पॉलीटेक्निक है पूरे यूपी का चार जोन में बटा है, बुंदेलखंड जोन, पूर्वी जोन, मध्य जोन और पश्चिमी जोन। तो ये बच्चों आप ये अब आप ये मत कहिएगा कि ये तो एक जोन के लिए लागू है, ये पूरे प्रदेश के लिए है। आदेश पूरे शासन से सभी के लिए मिला है। तो सभी जो भी संयुक्त निदेशक महोदय हैं अपने अपने जोन में आदेश पारित करके संस्थाओं पर नियंत्रण करते हैं। तो यहाँ से देखिए ये आज ही की है, शाम को लेटर आया है दस जनवरी दो हज़ार बाईस का, ठीक है। और सभी प्रधानाचार्य जो भी हैं या डायरेक्टर जो प्राइवेट पॉलीटेक्निक होते हैं, राजकीय अनुदानित एवं निजी पॉलीटेक्निक संबंधित ये बुंदेलखंड क्षेत्र के लिए है। बाकी इसी तरीके के जो पत्र हैं वो विभिन्न जो संयुक्त निदेशक महोदय हैं उनके द्वारा अपने क्षेत्र की संस्थाओं के लिए जारी किए गए हैं। तो इसके जो मुख्य मुख्य बिंदु हैं उस पर हम बात कर लेते हैं। जैसे इसका जो पहला पॉइंट है कि कोविड नाइन्टीन के दृष्टिगत बुंदेलखंड क्षेत्र स्थित राजकीय अनुदानित एवं निजी क्षेत्र की पॉलीटेक्निक संस्थाओं में कक्षाएं भौतिक रूप से दिनांक 10 से 16 तक बंद रहेंगी तथा पठन पाठन कार्य ऑनलाइन माध्यम से संचालित किया जाएगा। तो ये आपको पहले से मालूम था, ये तो पहले ही शासनादेश हो चुका था और ये डायरेक्टर सर का भी लेटर आ चुका था, तो ये पता था। दूसरा देखिए, उक्त अवधि में संस्था कार्यालय कोविड नाइन्टीन नियमों के अनुसार नियमित रूप से खोला जाएगा व अध्यापक और स्टाफ की शत प्रतिशत उपस्थिति सुनिश्चित की जाएगी, ठीक है। तीसरा आप देखिए कि ये समस्त कर्मचारी उनके परिवार को कोविड नाइन्टीन का टीकाकरण शत प्रतिशत कराया जाए, ठीक है। उसके बाद आप देखिए, चलिए चौथा आप ए, हो गया, ये जो भी अगर किसी को संक्रमण कोविड के संक्रमण दिखाई देता है तो उसको आइसोलेट करते हुए मुख्य चिकित्सा अधिकारी को सूचित करना है और उसका उपचार कराना है। अब मेन हम बात कर लेते हैं जो हम बात कर रहे हैं छात्रावास की। तो छात्रावास की यदि हम बात करें तो पांचवा पॉइंट आप देखिए, संस्था छात्र में संस्था छात्रावास में कोई भी छात्र आवासित नहीं रहेगा। ये बिल्कुल स्पष्ट देखिए लिखित रख इसमें लिखा है और ये आदेश पहले ही दे दिए गए थे, मैंने इसको बता भी दिया था आपसे कि तुरंत जो संस्था छात्रावास है उसको खाली करवाए जाने के निर्देश दिए गए हैं और उसको तुरंत बंद कर दिया जाएगा, कोई भी छात्र छात्रावास में आवासित नहीं रहेगा।
और इसके अलावा जो 15 से 18 वर्ष के छात्र छात्राएं हैं आयु के, तो उनका ये निर्देश दिए गए हैं कि 15 जनवरी 2022 तक प्रत्येक दशा में उनका प्रथम डोज जो है टीकाकरण की वो पूर्ण कर ली जाए। अब हम बच्चों बात कर लेते हैं, ये तो क्लियर हो गया आदेश से कि भाई ये शासन स्तर से आदेश हुआ है और पूरे यूपी के लिए है, तो इसमें आखिर ये छात्रावासों को क्यों खाली कराया जा रहा है? तो इसमें जो बच्चों इसको समझने की बात है, आप ये चीज़ समझिए कि यदि छात्रावास में मान लीजिए कहीं साठ बच्चे रह रहे हैं, कहीं नब्बे, कहीं सौ, तो ये बच्चों में से अगर किसी एक भी बच्चे को जांच में कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव आ गया, मान लीजिए उसको निकल आया, तो वो पूरे के पूरे छात्रावास को जिला प्रशासन सील कर देगा, स्वास्थ्य विभाग की टीम आएगी उसको सील कर देगी। तो जो भी अन्य बच्चे उसमें रह रहे होंगे छात्र छात्राएँ, वो फिर वहाँ पर फंस जाएंगे और वो निकल नहीं पाएंगे। और आप जानते हैं कि फर्स्ट ईयर के भी छात्र छात्राएं हैं, उनकी एज नए नए बच्चे सोलह सत्रह साल के भी होते हैं, अगर उनको सील वहाँ करके बंद कर दिया जाएगा, वो नहीं निकल पाएंगे तो वो परेशान हो सकते हैं, उनको दिक्कत हो सकती है। फिर हो सकता है उनको घर भी जाने न दिया जाए और कब तक के लिए सील करके रखा जाएगा, कब तक उनको बंद करके रखा जाएगा, बड़ी दिक्कत हो जाएगी। और संस्थाओं में मान लीजिए स्टाफ की भी समस्या है, दिक्कत है, या कोविड संक्रमण और तेज़ी से फैल जाता है तो और स्थिति भयानक हो सकती है। इसलिए उनके माँ बाप जो हैं, परिवारीजन, उनको भी दिक्कत हो सकती है और छात्र छात्रा भी परेशान हो सकता है यदि वो हॉस्टल को सील कर दिया जाता है जिला प्रशासन की तरफ से, तो वो स्थिति बड़ी ख़राब हो जाएगी। इसीलिए ये डिसीजन लिया गया है कि छात्र छात्राओं को पहले ही सुरक्षित उनके घर भेज दिया जाए, ताकि छात्र छात्रा घर पर के रहकर आराम से अपने मम्मी पापा, घर में पूरा परिवार है, वहाँ पर आराम से रह सके और ऑनलाइन माध्यम से जो क्लासेस चल रही हैं उनको अटेंड करते हुए अपना पठन पाठन भी जारी रख सके। तो बच्चों ये थी दोनों मुख्य बातें। एक तो आपको आदेश दिखाना, क्योंकि कई सारे जो बच्चे थे हमारे या अन्य लोग हैं स्टूडेंट्स के अलावा भी, उनके मन में संशय रहती है कि अरे ऐसा तो कोई आदेश आया नहीं, जारी नहीं हुआ या न्यूज़पेपर में नहीं आया तो हमको पता नहीं चला। और दूसरा ये चीज़ कि क्लियर होना स्टूडेंट्स के माइंड में कि आखिर क्यों हॉस्टल को बंद कराने का निर्णय या फिर जो छात्र छात्राएँ हैं उनसे छात्रावास खाली करवाने को क्यों कहा जा रहा है, ये जानकारी बिल्कुल स्पष्ट तौर पर होना चाहिए। तो बच्चों ये था महत्वपूर्ण वीडियो, जानकारी जो आप तक पहुंचानी थी। तो इस संबंध में मैं आपसे कहूँगा कि सुरक्षित रहिए, कोविड वैक्सीनेशन जो भी है आप करा लीजिए यदि अभी तक आपका नहीं हुआ है। जो भी मानक हैं कोविड नाइन्टीन के अनुरूप अपना व्यवहार करिए और अपने घर सुरक्षित जा कर के आराम से अपना पठन पाठन, ऑनलाइन कक्षाएं संचालित करिए और संस्था से हमेशा जुड़े रहिए। जो भी सोशल मीडिया ग्रुप से, चाहे व्हाट्सएप में हो, चाहे टेलीग्राम पर हो या फेसबुक पर हो, किसी सभी माध्यमों से जुड़े रहिए। जो भी सूचनाएं दी जाएं उनको आप पढ़िए, देखिए, सुनिए और अपने जो क्लास टीचर हैं, टीचर्स हैं, अपने दोस्त हैं जो आपके साथ में पढ़ने वाले हैं, उनसे भी ऑनलाइन माध्यमों से जुड़े रहिए, बातचीत करते रहिए, पढ़ाई की बातें करिए, अन्य बातें करिए। इससे आपका क्या है, मन भी लगा रहेगा और आपको नई नई चीज़ें जो जानकारियाँ हैं वो भी प्राप्त होती रहेंगी। तो आज के लिए बच्चों इतना काफ़ी है। फिर आपको नए अपडेट के साथ नए वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच. आपका दिन शुभ हो।